ओम शांती अव्यक्त मूरली 9 फेबरुबरी 1976 प्रश्ण है सब पॉइंट्स का सार एक शब्द में सुनाओ भर्द बै सब पॉइंट्स का सार एक शब्द में सुनाओ क्या सब पॉइंट्स का सार पॉइंट्स रूप अरता बिंदु रूप हो जाना सारी पॉइंट्स का सार क्या है एक ही शब्द बिंदु रूप पॉइंट हो जाना सारी points का सारे बिंदू बिंदू क्या होता है what is point pull stop point क्या होता है pull stop zero बिंदू point क्या होता है उसकी length नहीं होती उसकी breadth नहीं होती geometry में एक geometry है euclidean geometry और वो एक ही geometry थी लंबे समय तक जो ये कहती थी कि straight line क्या है straight line उसे कहा जाता है जो 2 point को जोड़ती है ये point यहाँ है ये point यहाँ है जो भी 2 point जब जुड़े जाएंगे तो straight line होगी ये euclidean geometry कहा जाता है परन्तु बाद में लोगों ने और बुद्धी चलाई है उन्होंने कहा ऐसा नहीं है 2 point जो जुड़ रहे है वो कभी straight line नहीं हो सकती क्योंकि इन 2 point को खीचते जाओ खीचते जाओ तो धर्ती गोल है तो straight line कहां से हुई फिर एक नई geometry निर्मान हुई non-euclidean geometry तो point उसको कहा जाता है जिसकी length नहीं जिसका breadth नहीं जिसका कोई वजन नहीं उस बिंदू को उसको point कहा जाता है सभी points का सार क्या है point बन जाना बिंदू बन जाना अर्थात आत्म बन जाना अर्थात सोल फोन जाना अर्थात सोल कॉंशिय स्थिती में आ जाना ये सभी points का सार है चाहे किदना भी ग्यान का विस्थार कर लो और योग का विस्थार कर लो सार है point तो ये जो बिंदुरूप स्टेज है, ये जो पॉइंट सरूप स्टेज है, ये जो सोल कॉंचियस स्टेज है अलग-अलग मुर्लियों में बावा ने साथ स्टेजेस बताई है साथ अवस्थाए चेतना की सबसे पहला है ए ए में दो चीज़े है एक है आत्मअभिमानी स्टिती और अशरिरी स्टिती इन में क्या अंतर है, उसकी हम चर्चा थोड़ी से करेंगे दूसरा है B, बीजरूप स्टिती किसे कहा जाएगा, सीड स्टेज क्या है तीसरा है C, कमबाइन स्टेज संयुक्त अवस्था किसे कहा जाएगा, कहा होती है, कब होती है फिर है D, देही अभिमानी स्टिती एक बताया अशरिर स्टिती यह है देही अभिमानी स्टिती फिर है I, इअर्थात इसको V लेलो इ और V एक जैसे है विदेही स्टिती V व हिंदी का V यहाँ पर V E या V विदेही स्थिती and F फरिष्टा स्थिती एक और एड़ कर सकते है अव्यक्त स्थिती परन्तु वो फरिष्टा स्थिती से समीप है तो सबसे पहले आते है और शरीरी स्थिती और शरीरी स्थिती क्या है? बाकी भी स्थिती है विदेही स्थिती है उसके साथ जोड़ना मत उसको ना कन्फ्यूस करना वैसे तो देखा जाए यह सारी स्थिती है एक ही शब्द का नाम है आत्म अभिमानी है यह सारा ही सोल कॉंशियस टेजेस है परन्तु फिर भी अलग-अलग मुर्लियों में अलग-अलग बाते आई है और यह विस्तार हम इसलिए कर रहे है बिंदू का विस्तार करो और विस्तार को बिंदू में समादो यह दोनों ही कलानी चाहिए वो भी कलानी चाहिए कि बिंदू है उसका विस्तार कर दे और वो भी कलानी चाहिए जहां विस्तार है उसको सार रूप में ला ले तो सबसे पहले आते है अशरीरिस्तिती अशरीरिस्तिती वो स्तिती है जहां पर देह नहीं देह का भान नहीं, देह ही नहीं अर्थात परमधाम की स्तिती अर्थात सुक्ष्म वतन की जो स्तिती है वो अशरीरी स्तिती है सीधा परमधाम में स्तित हो जाना सुक्ष्म शरीर होता है इसलिए सुक्ष्म वतन भी second number पे रखो सीधा अगर कहा जाए तो एक ही स्तिती है अशरीरी Body Less Stage क्योंकि आत्मा Body Less के वर परमधाम में है और कहीं पर भी बॉडिलेस नहीं है आतमा, इसके लिए अश्रीरी स्थिती अर्थात परमधाम की स्थिती में स्थित हो जाना देह सही देह के सर्व धर्म का क्या करो मिठे बच्चो कल की मुरली साकार त्याग त्याग दो ये है अश्रीरी स्थिती, बॉडिलेस स्थित, सीधा आर्था है परमधाम पहला दूसरा है आतमा भी मानी स्थिती, वो क्या है? जब आतमा अपने साथ मूल गुनों में स्थित है वो स्थित इस धर्थी पर भी रह सकती है, वो स्थित परमधाम में भी रह सकती है सुख्ष में वतन में भी इसका अभ्यास कर सकते है आप इसको ऐसा कॉलम बना सकते है स्थिती क्या है और स्थान कौन सा है स्थिती और स्थान तो आत्मा के साथ मूलगुन है मैं परम पवित्रा आत्माव सुख, शान्ति, ज्यान, प्रेम, आनंद, शक्ति इन साथो स्थितियों का अभ्यास करना इनों में से किसी एक में स्थित हो जाना अर्थात आत्माभिमानी स्थिती यह सेकेंड अवस्था एक साथ, एक अमरित्वेला ऐसा करना कि जिसमें इन साथों का अभ्यास हो एक एक करके एक अभ्यास तो दूसरा है आतम अभिमानी स्थिति तीसरा है बीज रूप स्थिति स्थान केवल परमधाम पॉइंट सीड स्टेज इसको बावा ने कहा है ज्वाला मुखी योग और इसी में विकर्म विनाश होंगे सबसे ज़्यदा विकर्म विनाश इस बीज यहाँ पर विचार भी नहीं है भक्ति मार्ग में इसे निर्वीज समादी निर्विकल्प समादी कहा जाता है एक है सविकल्प समादी एक है निर्विकल्प समादी एक है सविज समादी एक है निर्विकल्प समादी निर्वीज समादी निर्ग्रन्थस्तिति, जैन धर्म ने इसे निर्ग्रन्थ अवस्ता काई, सारी ग्रन्थिया जहां विलीन हो जाए, सारी ग्रन्थिया जहां खो जाए, सारे कॉंप्लेक्स जहां मिट जाए, सुपियरिटी कॉंप्लेक्स, इन्फिरियोरिटी कॉंप्लेक्स, संसकार के और जैन धर्म में एक ही निर्ग्रंत है महावीर, महावीर को निर्ग्रंत कहा है, सारी ग्रंतिया जाँ छुट गई, बौध धर्म ने इसे बौधी सत्व कहा है, यहाई यह स्टेज अफ कॉंशियसने से बौधी सत्व, उस बौधी सत्व तक पहुचना, निर्वान तक पहु निर्बीज या बीजरुप स्थिती हम सीधा परमधाम में उस बीजरुप स्थिती में स्थित हो जाए। वो भी छुड़ गया। उसके भी उपर की चिंतन जिसमें मैं हूँ वो बीजरुप स्थिती है। तो बहुत सारे पाप ब्रामध बनने के बाद किये हुए है। जमगटो के दुख की पीड़ा कुछ दिन पहले मुर्लियों में आये था। वो सारे हट जाएंगे। जमगटो के आशिश भाई दुख की पीड़ा हट जाएंगे। बीजरुप अशरिरी स्थिती में एनी परमधाम की जो भी स्थिती है जहां पर केवल आत्मा है। जरीर नहीं है। उसमें दो चीज़े आ सकती है। दूसरी हम चरचा करेंगे कम्बाइंड. तो तीसरा है कम्बाइंड. अब यह कम्बाइंड शिती होती है यह शिवबाभा और यह मैं ढोनों कम्बाइंड हो गए strongly想法 दोनों एक, इसके दो अर्थ हो सकते, एक तो परमधाम में, वो और मैं कंबाइंड हो गए, या फिर यहाँ पर, इस तन में मैं यह सोच रहा हूँ कि शिवाबा मेरे साथ कंबाइंड में, भावना है, वो है नहीं, उस कंबाइंड हो नहीं सकता कभी, आत्मा परमात्मा कभी नहीं मिल सकते, क्योंकि दो तत्व कैसे मिलेंगे, यह और यह मिल नहीं सकते, यह अलग है, वो मिल ही नहीं सकते, परंदु हाँ, वो भाव है, वो भावना है, वो अविचार है, वो प्रेम है, प्रेम में हम सोच रहे कि वो और मैं मिल गया हूँ पर दो तत्व है तत्व मिल नहीं सकते तत्व तत्व में विलिन नहीं होते कभी इस तरह से वो अलग तत्व है परमात्म और आत्मा कभी भी एक नहीं होते परन्तु हमारा प्यार इतना ज़्यादा है कि हम सोच रहे तुम तो यहीं कहीं बाबा मेरे आस पास हो आस पास वो कहां से आया उसका रहने का स्थान उधर है वो दिल में समाया है दिल में वो कहां से समायेगा यह दिल तो इदर हाट या फिर वो सरी भावना है यह भावनातमक भाशा है जिसमें हम ये विचार कर रहे है कि वो और मैं एक हूँ और हम दोनों एक साथ चलते है वो मेरी छत्रचाय वो छत्रचाय कहा से आ गया वो उधर बेटा है परमदाम में वो छत्रचाय नहीं पर ये feeling से emotion से भावनाए है तो combine यहाँ पर भी महसुस कर सकते है हो कि मैं आकिला नहीं हूँ एकदम सुनसान जंगल में जा रहे है अंधीरी रात है दिख रहा है चमकता हुआ काला काला भालू तो नहीं साप तो नहीं आ जाए एक पल भी तब हम सोच रहे हैं मैं बाबा की मेरे साथ है, शक्तिशाली परमात्माई, मैं पारम, मास्टर शक्तिशाली आत्मा हूँ, यह सब हम सोच रहे है, यह हमारी युक्तिया है, तो, फील हो रहा है, फीलिंग्स है सरी, हाँ, वो भी, वो यह, वो भाशा ही, वो वाली भाशा है, तो, कंबाइन्ड सुरुपर था, में combine हो, अब ये combine और ये beij rup, ये दोनों को ही अशरीरी अवस्ता कहा जा सकता है क्योंकि दोनों में ही शरीर नहीं है अशरीरी अर्थात परमधाम की और ये दोनों परमधाम में हैं परंथु combine धर्ती पर भी हो सकती है तीसरा है अब ये बताओ देही अभीमानी स्तिती क्या है देह से detach वो तो फिर देव आशरीरी अवस्ता है आशरीरी अर्थात शरीर से परे देह को साक्षी होकर देखना देह के मालिक बनकर देह को यूज करना देही अभीमानी स्तिती अर्थात मैं आत्मा एक विदेही भी आगे आने वाली है कन्फिजन और बढ़ेगा ये तीन जरा एक अशरी भी है एक देही है एक विदेही है देही अभिमानी स्थिति अर्थात मैं आत्मा मालिक इन इंद्रिय द्वारा कर्म करा रही हूँ ये स्थिति देही अभिमानी स्थिति है मैं आत्मा मालिक मैं आत्मा करन करावन हार इंद्रिया करन हार मतलब देही अभिमानी स्थिति स्वराज जहदिकार स्थिति है आत्मा इन कर्मेंद्रियों से जब कर्म कराएं मालिक बन कर उसको कहा जाता है मतलब ये कर्मयोग की अवस्था है और शरीरी कर्मयोग की अवस्था नहीं है और शरीरी बैट कर परमधाम में चले जाना अवस्था है ये है देही अविमानी अर्थात मैं आत्मा मालिक हूँ और कर्मा कर रही हूँ अभी और आगे चलो वी विदेही अवस्ता अब विदेही अवस्ता क्या है? वो मत बताना जो अशरिरी में उत पाता है वो मत बताना जो फरिष्टे में है वो मत बताना जो अव्यक्त फरिश्टे में देह में रिते, देह से न्यारे जो आवस्ता है वो यह देही आवस्ता है लाइट का शरीर तो फरिश्था है विदेही का संबंद परमात्मा से है विदेही अर्थात करन करावन हार वो है मैं कटपुतली हूँ और मुझसे करा रहा है अव्यक्तवानी 18 जन्वरी 1969 अव्यक्तमुर्ली 18 जन्वरी 1969 अंत में तुमारा ये शरीर भी स्थिर हो जाएगा उसमें ना मन हिलेगा ना तन हिलेगा तब उसको कहा जागा है विदेही अवस्ता जैसे बाप विदेही है इस तन में होते हुए भी विदेही है जैसे ब्रह्मा विदेही है उसको निरंतर ये भास है कि मैं खाली वो मेरे द्वारा करा रहा है वो करंकरावनहार है देही में हमने कहा मैं करंकरावनहार हूँ इंद्रियो द्वारा करा रहा हूँ इसमें है, वो करन करावनार है, मेरे द्वारा मैं उसका कार्य कर रहा हूँ, ये भी कर्म योग की अवस्था है, कर्म करते हुए जनक समान विदेही हो जाओ, वो कर्म की अवस्था है, योग में बैठने की अवस्था नहीं है, मैं विदेही आत्मा हूँ, ये वाली नहीं है, ध्यान में बेटे हैं मैं विदेही हूँ कर्म करते हुए वो मेरे द्वारा करा रहा है तो इस अवस्था को कहा जाता है विदेही अवस्था लास्ट है फरिष्टा फरिष्टा अर्थात मैं आत्मा लाइट का कार्ब, मैं आत्मा अन्तवाहक शरीर, मैं आत्मा एस्ट्रल बोडी सटल बोडी, एंजलिक बोडी सुक्ष्म शरीर कारण शरीर क्वाजल बोडी अलग-अलग नाम है ये सारे नाम तो भक्तिमार्ग में भी है जबकि मैं आत्मा हूँ आत्मा दो शरीरों में जब रहती है मैं शरीर से घूम रही हूँ कहां पर भी घूम सकती हूँ अस्ट्रल बोडी से जहां जाना है वहां जा सकती हूँ अस्ट्रल बोडी, सटल बोडी एंजलिक बोडी, सुक्ष्म शरीर कारण शरीर, अंतवाहक शरीर और जिसको बाबा ने का लाइट का कार्ब लाइट के कार्ब में बैटना और घूमना जैसे कोई वो क्या कहते है उसको उडन तशकरी तश्तरी तशकरी ने तशकरी तो कुछ और ही होता है तशकरी पता है न हाँ स्मगलिंग एक व्यक्ति होता है बुड़ा वो सरहत जो होती न बॉर्डर इंडिया पाकिस्तान की तो उससे अपना गदा लेकर उस पे बहुत सारा सामान लेकर रोज जाता है तो जो सेनिक होते है वहाँ पे सेक्यूरिटी कार्ट्स उनको शक होता है ये स्मगलर है और जरूर कुछ गडबड़े तो हमेशा वो जाता है उसके गड़े पे से सारा सामान निकालते है नीचे पटक देते है इदर फेकते है उदर फेकते है और कुछ भी नहीं मिलता है और जबकि ये आदमी खुद कहता है मैं स्मगलर हूँ वो खुद बोलता है पर पकड़े जाने का कोई चांस ही नहीं रोज उसका सामान वो आता है सारा सामान इदर उदर कर देते है रोज गड़े पर जितना सामान लदा हुआ है सारा उठा इदर फेकते उदर फेकते मिलता कुछ भी नहीं ये तसकरी पर ये तसकर है और कुछ-कुछ धीरे धीरे और ये आदमी रईस होते जा रहा है और वो खुद भी कहता है मैं स्मगलर हूँ भारत से स्मगलिंग करता हूँ पाकिस्तान और धीरे धीरे पाकिस्तान में सेटल हो जाता है और फिर एक दिन घूमते घूमते वो दो सिपाई होते न जो उसकी हमेशा ये करते हैं तलाशी लेते हैं तहकीकात करते हैं वो पूछता है आखिर अप तो बताओ कि तुम स्मगलिंग किसकी करते थे वो कहता है गदो की तो उडन तश्टरी वो जो फ्लाई करते हैं वैसे तुम आकाश में दिखोगे आत्मा को वो अवस्ता है फरिष्टा स्थिती मैं आत्मा लाइट के शरीर में हूँ और जिसमें ये अनुभव करना कि ये सारी आत्मा है आत्मा अभिमानी स्थिती कठीने पर ये थोड़ा आसाने जिसमें हम ये भी सोचते जैसे बाबा कहते है आत्मा एक दिख्टी रखो पर आत्मा देखना कठीने क्योंकि दिखता कुछ भी नहीं क्या देखे दिखता कुछ भी नहीं है अद्रिष्य का खेल है सरा आत्मा देखो आत्मा, रे कहां देखो आत्मा यहां तो कुछ भी नहीं दिखता है कैसे देखते हैं, अगर वो एक कर सकते हैं हरे का अपना कंपलसरी रूल बन जाए यहां कुछ बिंदी लगा सरजरी कुछ, तो कुछ दिखे यहां तो कुछ दिखता ही नहीं, कहां से दिखो आत्मा ना तो खुद की दिखती है, तो दूसरों की दूर ना तो अनुबह होता है, ना तो दिखता है वो भी बड़ी मुश्किल से सुबह समाधी लगा के बैठते हैं तो थोड़ा वो थोड़ा अनुबह होता है, पर दिन भर तो कहा है? तो एक चीज कर सकते है, सब को light देखना. सब light के शरीर में है, चमकता हुआ और बीच में, सितारा है, बिंदी है, हीरा है, मणी है, जो सोचना है, सोचो, कि वो है, और यह light का शरीर है. सब light की चीज़े बनी है, डस्टर light का है, यह कार्ड़ोड light का, यह टेबल light का, यह संसार light का, सब light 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 है. वो अठा जनवरी के पुर्शारत में हमने इसके पर बोला, तो ने, एक क्लास थी, वो 21 दिन का पुर्शारत में, light light light, सब light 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 देखना है. अठा दिखे, नई दिखे, एक माता आई थी, जो 40 साल से घ्यान में कह रहे थी, कुछ भी ने दिखता क्या करूँ, मेरा योगी नहीं लगता है, मैं बोला क्या देखना कुछ है नहीं, बोले दिखता ही नहीं, सब को दिखता है, मुझे नहीं दिखता, सुक्ष में वतन भी नहीं दिखता, परमधामी नहीं दिखता, ना श्यू बाबा दिखता, मैं क्या करूँ, रोज रोती हूँ, बाबा से कहती है, कुछ तो दिखा, कुछ दिखता ही नहीं, कुछ दिखता ही नहीं, कुछ दिखता ही Light अनुभह करना कि यह सब Light के शरीर है, सब Light सवरूप है, सब Light सवरूपातमा है तो इस सवरूप में स्तेथ होनाegen तो सथ हुश्था एक Netflix इसमे अद कर सकते है अव्यक्त स्तिति अव्यक्त स्तिति क्या है व्यक्त और अव्यक्त यह क्या शब्द है? Manifest एन unmanifest व्यक्त अवस्था किसी कहेंगे व्यक्त भावर्थात इसका सीधा संबंद आवास से जो बहुत ज़दा बोल रहा है और बहुत हलचल कर रहा है और सुबे से लेके शाम तक पटर पटर वो जो चल रहा है न व्यक्त मतलब व्यक्त मतलब एक तो आवाज से संबंद है व्यक्त का संबंद हल्चल से है जो बहुत हल्चल में है तीसरा व्यक्त से संबंद लोकिक का है यह लोकिक है तीसरा उसका संबंद संसार से है जागतिक है यह संसार की बात है अर्था व्यक्त बात है यह व्यक्त संसार चवथा पाचवा व्यक्त का संबंध नाम और रूप से अगला नसाधन और सुविधाव से है यहां की सारी जो चीजे जो इस संसार में है वो उसे कहा जाता है व्यक्त और फिर उसमें है व्यक्त भाव तो व्यक्त और व्यक्त भाव से परे अव्यक्त तस्तिती में रहना अर्थात आवास कम, हलचल कम, संसारिक चिंतन कम, जागतिक चिंतन कम, लौकिक चिंतन कम, नाम और रूप से परे हाँ उसमें कुछ भी हो सकता है Soul World भी हो सकता है या फिर वो प्रकृति का सानिद्य भी हो सकता है जिसमें कोई लेखक है और कोई कभी है और बैठा हुआ एकदम संसार से परे चला गया है तो इस तरह की जो भी बाते है तीन-चार चीजे जहां नहीं है उस अवस्था को कहेंगे अव्यक्त स्थिति बाब समान अव्यक्त फरिष्टा भव अव्यक्त स्थिति में स्थित होना अरथा ये सारी चीजे वैसे तो ये सारी स्थितिया जो बताई एक स्थिति है बाबा नहीं एक अरथा बाबा इसको ऐसा नहीं कि यह ऐसी है इसके कोई ऐसे कमपार्टमेंट्स नहीं है यह वो है वो वो है बाबा कभी कभी दोनों को एक साथ ही बोलते है तुमको यह भी बनना है तुमको या फिर वो बनना है साथ में मिला देते है परंतु सभी अभ्यास सबी स्थितियों का विस्तार इसलिए कर रहे है ताकि जिस भी चीज़ का विस्तार होता है उसका मनन होता है खाली ये कब तक है आत्मा समझ बाप को याद करो आत्मा समझ बाप को याद करो 80 साल की पूरी शिक्षा का सार तो एक ही शब्द है पर ये सारा विस्तार इसलिए आवश्चक्त है क्योंकि इतना simple भी तो नहीं है पॉइंट बन जाओ और बन जाते हैं क्या हजार बाते हैं मन में मन का विस्तार कितना है द्वापर से उसमें इतनी चीजे भरी है अब वो इतनी ढेर सारी चीजे भरी हुई है और हम कोई है कि आत्मा बन जाओ इतना आसान नहीं है कि आत्मा बन जाओ इतना सारा अभ्यास तो ये अलग-अलग सितियों का अभ्यास अलग-अलग विधी से एक ही चीज़ का अभ्यास करना अलग-अलग ज्यान के विस्थार से एक का अभ्यास करना ये जब करेंगे, तब कहीं, क्या प्रश्ण था? सर्व पॉइंट्स का सार एक शब्द में सुनाओ, तो सार है बिंदू तो विस्तार को पॉइंट से, पॉइंट में आना चाहिए, ये एक कला है, ये अनेक पॉइंट है इन सारे पॉइंट्स को समाप तक और एक पॉइंट तक पहुचना, और इस पॉइंट का विस्तार कर अनेक पॉइंट निर्मान करना ये दोनों ही कला है, एक पॉइंट से अनेक पॉइंट निर्मान, जैसे एक पॉइंट ता उसमें से आट पॉइंट निर्मान किये expansion and contraction उसका expand करना उसको contract करना ये दोनों ही कला है तो दोनों ही आनी चाहिए एक तो ये बते है कि विस्तार को सार और सार को विस्तार दोनों ही कला आनी चाहिए बिंदु रूप में स्तित हो जाना तो अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग स्थितियों में, अलग-अलग समय पर, अलग-अलग दिंचरिया में, अपनी-अपनी स्थिति में यह अभ्यास करना, उसमें एक चीज और एडिशन कर सकते हैं, आत्मिक दृष्टी, जिस जिस तिति में हम स्थित हो जाएं, जैसे देही, तो दूसरा भी देही, जैसे यह आत्मा है, अपनी आत्मा से यह कर्म करा रही है, करमेंद्रियों से, यह भी हम सोच सकते हैं, यह सोच सकते हैं कि बाबा इन से कर्म करा रहा है, जैसे हमने उस दिन भी कहा था, दादी ने एक क्लास में, टीचर्स की क्लास में तीन प्रशन पूछे थे, कौन हो यह क्टुष्पूतली बहुत उची स्टेज है, step है, या नीचे की स्टेज करते जाो, करते जाो, तब कहीं कटुष्पूतली था, क्योंकora को अपना कोई अस्तित हुआ है, स्टित्व तो कुछ है नहीं, निमित्थ तो भी कहता है, मैं निमित्थ ऐिक है, बाबा क 은की specially बनाय ऐसा नहीं करेंगे वो अंदर करेंगे मन में और बहार से कहेंगे बापा ने मुझे निमित बनाया है गंबीरता से और अंदर से मैं निमित हूँ और दूसरा कहे तो फिर तो गद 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 रिदा है पर दिखाना नहीं होता है अंदर से सीज़ और दूसरे से तारीफ कि ये जा रहा है दूसरा कि तुम निमित तो अच्छी से वाए तो ये निमित में भी बड़ा गड़बड हो सकता है कि हम निमित्त है क्योंकि उसमें आता है मैं निमित्त हूँ ये मैं निमित्त हूँ कहना बड़ा खतरना कहे पर भाशा की कमी है कमजोरी है, कहना पड़ता है दूसरे शब्द नहीं है नहीं तो उसमें भी हंकार है इसके लिए कटपुतली कुछ कहती ही नहीं कटपुतली शानत है बिलकुल चुप ग्यानी तीन अमस्थाओं से गुजरता है एक अग्यान फिर ग्यान और लास्ट में फिर अग्यान पहला अग्यान कुछ पता नहीं है ठीक है फिर परम ग्यान को प्राप्त होता है और फिर से अग्यान में आ जाता है उसको ये भी नहीं पता क्या है मतलब ये भी नहीं पता कि मैं ग्यानी हूँ तीन अवस्ताओं से चीन में एक महिला थी तो वो जब अग्यानी थी वास्तों में अग्यानी वैसी वाली आग्या नहीं, आगे वाली नहीं तो वो जब जंगलों में गाती थी तो कोई पक्षी, पंची, कोई नहीं आता था पर दीरे-दीरे उसका ग्यान बढ़ता गया और ग्यान में उसकी स्तिती बढ़ती गई और स्तिती जब बढ़ने गई और एकदम परम स्थिती में पहुँच गई तो जब वो गाने लगती थी सारे पशु पक्षी सब आ जाते थे जरने से गुजरती थी जील से गुजरती थी तो सारी मचलिया उपर उपर आ कर उससे जैसे उससे बात कर रही है जैसे सेंट फ्रांसिस का है वैसे ही इसका भी था और फिर धिरे धिरे जब वो बुड़ी होती गई पक्षी आना बंद हो गए तो लोगों ने पूचा क्यों तुम्हारा ग्यान कम हो गया क्या क्योंकि जब परम ग्यान की अवस्ता में थी तो सारे पशु पक्षी आते थे गाते थे गीत गाते थे यहां आकर बैठते थे वहां आकर वना पशुओ को प्यार हो गया वो भी समझते थे कि इसकी भाशा कितनी उची अवस्ता है और धीरे धीरे वो आना बंद कर दिया तो लोगों ने पूचा अच्छा तुम्हारा ग्यान शाहिद कुछ दादी को कोई है यहां पर कितने लोगों से मिले यह डिपार्टमेंट मिला वो डिपार्टमेंट में मिला उस ग्यान के अहंकार के भी परे की अवस्ता है तो जैसे यह होता है ना ग्यानी उसको कुछ भी नहीं पता रहता है वैसे यह होता है हमें कुछ भी नहीं समझ में आता है मुझे कुछ पता ही नहीं क्या है परन्तु ये वास्तों में परमूच अवस्ता है सर्वोच अवस्ता है वो अज्ञान की और ये ये दोनों सिमिलर है दोनों में एक अंतर है ये नींद की अवस्ता है ये जागरन की अवस्ता है बस ये अंतर है समाधी और नीन में क्या अंतर है दो एक वेक्टिस हो रहा है एक समाधी में अंतर क्या है एक नीन्द है एक जागरन है वो सोया है पर जागरित है वो समाधी है तो ग्यानी इंती नवस्ता होसे तो हम कहा हैं अभी? यह अग्यान, यह परमग्यान, यह अग्यान, हम शायद ग्यान और परमग्यान के बीच में कहीं लटक रहे हैं कभी-कभी एकदम परमग्यान को प्राप्त हो जाते हैं और कभी-कभी परम ग्यान की पहाड़ी से लुड़कते हुए नीचे गिरते हैं क्योंकि परम ग्यान अर्थात महा अंदकार यहाँ भी अंदकार आ जाता है तो इसके भी आगे की स्टेज है छोटे बच्चे की अवस्ता उसको कुछ भी नहीं पता उसको यह भी नहीं पता मैं छोटे खरिवन शिराय बच्चन की एक कविता है यह नन्ना सा शिशू यह नन्ना सा शिशू इसे यह नहीं पता इसको इतनी लंबी यात्रा पार करनी है इसे यह भी नहीं पता आगे का रास्ता समतल होगा या उबढ़ खाबढ़ इसे ये भी नहीं पता इसे उस ग्वाले से भी क्या लेना देना जिसने आज ही दूद कम तौला था इसके चित पर वैसी ही निर्वी कारिता जो बुद्ध ने कभी जीवन भर की साधना के बाद पाई थी ये निन्ना साशिशू बुद्ध की ने जीवन भर जो साधना की न उसके बाद जो अवस्था प्राप्त होई वो छोटे बच्चे की अवस्था है तो लास्टेज जो है ज्यान की वो है अज्यान जैसी है कोई दादी को सुनकर ये नहीं कहेगा रिव आपर कितनी ज्यानी है ऐसा नहीं कहेगा, कहेगा अनुभवी है या क्योंकि वो ज्ञान के भी परे की अवस्ता है वो सीधा experience करा देगी आतमा को ज्ञानी तो कहेंगे, हाँ यह intelligent है यह intelligent बहुत है, पड़ा ही बहुत किये है यह कहा जा सकता है, पर यह अवस्ता में वो भी नहीं कहा जाएगा यह सबसे सर्वोच्च अवस्ता है, छोटा सा बच्चा है निरागस बालक, निर्विकारिता की स्थिति है ज्ञान के भी उपर की स्थिति, ओमशन्ति